नमस्कार दोस्तों, दिल्ली का five star hotel Ashoka hotel इन दिनों चर्चा का विषय बन गया है। चर्चा किसी पार्टी को लेकर नहीं है, चर्चा होने वाली पार्टी या फिर सेलिब्रेशन को लेकर नहीं हो रही है, बल्कि चर्चा हो रही है कोरोना महामारी को लेकर। वो विवाद का केंद्र इस वक्त इस वजह से बन गया है क्योंकि दिल्ली सरकार की तरफ से एक ऐसा आदेश दे दिया गया जिसमें Ashoka Hotel घिर गया। दिल्ली सरकार की ओर से दोस्तों एक आदेश दिया गया है कि वहां पर Ashoka Hotel में 100 बेड का व्यवस्था सरकार की तरफ से न्यायिक अधिकारियों के लिए, कर्मचारियों के लिए और कोर्ट के जजों के और उनके परिवार वालों के लिए करवाया जाएगा। और इसी आदेश के बाद दिल्ली सरकार सीधा आरोपों की बौछार झेल रही है। दिल्ली सरकार के ऊपर आरोप लग रहे हैं कि एक तरफ दिल्ली में आए दिन जो तस्वीरें निकलकर सामने आती हैं जिसमें गरीब तबका, मिडिल क्लास का नुमाइंदा जो टैक्स भी भरता है लेकिन उसको ऑक्सीजन समय पर नहीं मिल पाने की वजह से उसकी जान चली जाती है, कहीं बेड की व्यवस्था न हो पाने की वजह से उसकी जान चली जाती है। तो वहीं दूसरी तरफ न्यायिक अधिकारियों के लिए ये व्यवस्था करना क्या ये घूस देने जैसा नहीं है? क्योंकि वहां पर स्थितियां ऐसी हैं दोस्तों कि इस होटल में न्यायिक अधिकारियों को, उनके परिवार वालों को इस महामारी से बचाने का पूरा इंतजाम किया गया है। यानी कि वहां पर मेडिकल स्टाफ पूरा मौजूद रहेगा, वहां पर डॉक्टर्स मौजूद रहेंगे, वहां पर नर्स भी मौजूद रहेंगी और संचालक जो होटल का है ये सारा का सारा काम उनको करना होगा। यह आदेश सरकार की तरफ से दिया गया है। इसी आदेश को आपत्ति के साथ सामने ला दिया है डॉक्टर मिश्रा साहब ने, यानी कि ऑर्थोपेडिक सर्जन है डॉक्टर कौशलकांत मिश्रा, जिन्होंने कोर्ट में ही इसी को लेकर आपत्ति जाहिर कर दी है कि एक तरफ कोर्ट सख्ती के साथ सामने आता है, दिल्ली सरकार को फटकार लगाता है कि आप ऑक्सीजन की व्यवस्था वहां पर नहीं कर पा रहे हैं, ऑक्सीजन की सप्लाई ना हो पाने की वजह से लोगों की जान जा रही है, और तो और उन्होंने ये तक कह दिया था कोर्ट की ओर से कि अगर सप्लाई जो रोकेगा ऑक्सीजन की उसको फांसी के फंदे पर लटका दिया जाएगा। लेकिन फिर वही कोर्ट के नुमाइंदों के लिए ऐसी व्यवस्था आम और खास में सीधा अंतर बताती है।
बहरहाल अब इस मामले को लेकर दिल्ली सरकार की तरफ से उस आदेश को वापस ले लिया गया है जिसको लेकर उन्होंने सौ बेड होटल के अंदर बनाने का फैसला किया था। लगातार चाहे वो सोशल मीडिया के जरिए उनको प्रेशर पड़ रहा हो या फिर ये कहें कि डॉक्टर मिश्रा की ओर से जो पीआईएल डाली गई उसको लेकर ये प्रेशर पड़ा हो, लेकिन फिलहाल दिल्ली सरकार की ओर से आदेश वापस लिया गया है।
क्योंकि इसमें कोई दो राय नहीं है दोस्तों कि किस तरीके से बीते दिनों हमने देखा ऑक्सीजन की कमी, बेड की कमी के चलते कई लोगों की जान चली गई, चाहे वो जयपुर गोल्डन अस्पताल हो या फिर तमाम दिल्ली के हॉस्पिटल्स जहां पर ऑक्सीजन और बेड की व्यवस्था न हो पाने की वजह से लोगों को दर दर की ठोकरें खानी पड़ रही थी। तो ऐसे में इस तरीके की व्यवस्था सरकार की तरफ से करना, इस तरीके का आदेश सरकार की तरफ से देना क्या मायने रखता है? क्या आप इसको लेकर सोचते हैं? एक और जानकारी इस बीच हम जोड़ देते हैं कि सुप्रीम कोर्ट की ओर से भी कोविड सेंटर को लेकर यह जिक्र किया गया था कि 60 बेड का कोविड सेंटर कोर्ट में बनाया जाए और इसको लेकर खुद सीजेआई ने जो जगह है वो सुनिश्चित की थी। लेकिन दूसरी तरफ कोर्ट के ही नुमाइंदों के लिए सरकार की ओर से व्यवस्था करना कई सवालों को जन्म दे देता है। और फिर सवाल इस बात को लेकर भी खड़ा होता है कि गरीबों के लिए क्या ऐसी व्यवस्था की जाएगी कि होटल्स में उनको उनके परिवार वालों को ठहराया जाए, उनको उनके परिवार वालों की तरह ही, यानी कि खास लोगों की तरह ही आम लोगों को ट्रीटमेंट मिल पाए और उनकी जान बच पाए। क्या ये माना जाए कि आम और खास की जान में वाकई सरकार अंतर बता रही है? आपको क्या लगता है इस वीडियो को लेकर, आप क्या सोच रहे हैं? जरूर कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। नमस्कार।